कोटा शहर के बोर्खेडा थाना छेत्र में आज सुभा CNG गैस से भरा टैंकर पलट गया 12 रोड पर डीडी नेत्र संस्थान के सामने वाली सडक पर टैंकर पलटने से हडकंप मच गया ड्राइवर खला सीने कूद कर जान बचाए सूचना पर नगर निगम की तीन दमकले मौके पर पहुची टैंकर को सीधा करने के लिए क्रेन मंगवाई गई निगम अधिकारी ने बताया कि CNG गैस को रिलीज किया गया ताकि हवा में घुल जाए फिलहाल कोई हताहत नहीं हुआ जन्हानी भी नहीं हुई घटना सुभच है बचकर 50 मिनत की बताय गई है निगम की टीम को 9 बजे इसकी सूच ना मिली बताया जा रहा है कि टोरंटो कमपनी से CNG गैस का टैंकर 12 से कोटा आ रहा था हलकी बारिश हो रही थी अचानक हाइवे पर गाय आ गई गाय को बचाने के चकर में ड्राइवर का संतुलन बिगड़ा और टैंकर डिवाइडर पर चड़ गया और पलट गया हाथसे के बाद पुलिस मौके पर पहुची सड़क के दोनों को बेरिकेट लगा कर रास्ता रोका गया टैंकर में 450 किलो CNG भरी हुई थी पिछले तीन घंटे से गैस को रिलीज किया जा रहा है खाली होने के बाद टैंकर को सीधा किया जाएगा निगम अधिकारी अजर खान एहमद खान टीम के साथ मौके पर है इसको फ्ता सक जाएगा看शना की भाइप, भाइप साथ मौके事 फिंदिस पिस एहां पिसको बाद के दिडम स्क गीई मौके तो यह जाएगा तैंतर के दाने हमद्वा का बंगा इस आखने एल कुरूझेIt झाल झाल